नमस्कार दोस्तों, आपका OK Law Services में स्वागत है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे दंड न्यायालयों और कार्यालयों का गठन। ये CrPC के अध्याय दो में अंकित किया गया है। अब CrPC का हिंदी में फुल फॉर्म होता है दंड प्रक्रिया संहिता, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं the code of criminal procedure. ठीक है, तो ये धारा छः से लेकर धारा 25 ए बोले तो धारा 25 का तक अंकित किया गया है। लेकिन हम इस वीडियो में धारा 6 से लेकर धारा 9 तक कवर करेंगे, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। इसका इंग्लिश वर्जन हम पिछले वीडियो पिछले दिन बनाए हैं। अब आज हम लोग इसको हिंदी में कवर करेंगे ताकि जो हिंदी मीडियम के छात्र हैं उनके लिए भी लाभान्वित हो। तो हम धारा 6 से इसको कंटिन्यू करते हैं। धारा 6 दंड न्यायालयों के वर्ग। इसमें यह बोला गया है कि देखिए, एक उच्च न्यायालय होगा, हर एक राज्य में एक उच्च न्यायालय होगा, उसके अलावा भी दूसरे वर्ग के भी criminalcourts होंगे। तो इसमें क्या बोला गया है, इसको एक रीडिंग ले लेते हैं। उच्च न्यायालयों और इस संहिता से भिन्न किसी विधि के अधीन गठित न्यायालयों के अतिरिक्त प्रत्येक राज्य में निम्नलिखित वर्गों के दंड न्यायालय होंगे। अर्थात दंड न्यायालय अब कौन-कौन से होंगे, इसमें चार बताए हुए हैं और ये चारों एक सीरियल वाइज दिए हुए हैं। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे लिखा गया है जो है वो उच्च न्यायालय है। ठीक, अब ये जितने चारों न्यायालय हैं वो उससे नीचे होंगे और ये सीरियलिटी वाइज लिखे हैं, मतलब उच्च न्यायालय से नीचे आता है आपका सेशन न्यायालय। ठीक, जो पहला नंबर है। दूसरे नंबर पे है प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट और किसी महानगर क्षेत्र में महानगर मजिस्ट्रेट। देखिए, जो डिस्ट्रिक्ट वाले क्षेत्र होते हैं, जिला वाले, ठीक, वहाँ पे क्या होते हैं, न्यायिक मजिस्ट्रेट होते हैं, ठीक, सेशन क्षेत्र में। लेकिन जहाँ पे महानगर क्षेत्र है वहाँ पे क्या होते हैं, महानगर मजिस्ट्रेट होते हैं। और तीसरे पॉइंट में आता है द्वितीय वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट, जो कि प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट के नीचे होते हैं। फिर चौथे नंबर पे है कार्यपालक मजिस्ट्रेट। तो ये चार तरीके के अन्य न्यायालय हैं उच्च न्यायालय के अलावा। तो ये पांच टोटल कुल मिला के हो जाते हैं आपके दंड न्यायालय, एक उच्च न्यायालय, बाकी चार नीचे दिए हुए हैं। ठीक है, अब हम लोग दूसरे धारा की ओर चलते हैं। वो बात करता है आपका प्रादेशिक खंड। ठीक, प्रादेशिक खंड के बाद आपका महानगर क्षेत्र आ जाएगा कि कौन से एरिया महानगर क्षेत्र घोषित किए जाते हैं। तो प्रादेशिक खंड देखते हैं कि कैसे प्रदेश को बांटा गया है विभिन्न खंडों में। तो प्रदेश को प्रादेशिक खंड, तो इसमें पहला उपधारा क्या बोलता है धारा सात का, कि प्रत्येक राज्य एक सेशन खंड होगा या उसमें सेशन खंड होंगे। मतलब एक राज्य में कंपलसरी है कि एक सेशन खंड होगा, लेकिन एक से भी अधिक सेशन खंड हो सकते हैं प्रत्येक राज्य में।
और इस संहिता के प्रयोजन के लिए प्रत्येक सेशन खंड एक जिला होगा या उसमें जिले होंगे। मतलब अब देखो, एक राज्य सेशन खंड में विभाजित होगा। अब सेशन खंड के अंदर होंगे जिला न्यायालय, मतलब एक सेशन खंड एक जिला न्यायालय, ये जरूरी है कि होगा, और इसके अंदर और सारे भी जिला न्यायालय हो सकते हैं, ठीक है। परंतु प्रत्येक महानगर क्षेत्र उक्त प्रयोजनों के लिए एक पृथक सेशन खंड और जिला होगा। लेकिन इसमें क्या बोल रहा है कि अगर महानगर क्षेत्र है तो उसके प्रयोजन के लिए एक अलग, पृथक मतलब होता है सेपरेट, एक अलग सेशन खंड या फिर जिला बनाए जाएंगे, ठीक है। अब देखो दूसरा उपधारा है कि राज्य सरकार जो है वो उच्च न्यायालय से परामर्श करके क्या करेगा कि खंडों और जिला, जिलों की उसकी जो सीमाएं हैं और उसकी जो संख्या है उसमें परिवर्तन कर सकती है। और उपधारा तीन क्या बोलता है कि राज्य सरकार उच्च न्यायालय से परामर्श करके, परामर्श करने के बाद वो क्या कर सकता है कि जिलों को उपखंडों में, अब देखो हम लोग पहले उपधारा में बात किए कि राज्य को खंड में, खंड को जिलों में, अब जिलों को फर्दर जब डिवाइड कर किया जाता है उसको क्या बोलते हैं, उपखंड। तो उपधारा तीन में क्या बोला कि राज्य सरकार उच्च न्यायालय से परामर्श करने के पश्चात वो क्या करेगी कि जिलों को उपखंडों में विभाजित कर सकती है और ऐसे उपखंडों की सीमाओं और संख्या में भी परिवर्तन वो कर सकती है। अब उपधारा चार इसमें देखते हैं क्या लिखा है। किसी राज्य में इस संहिता के प्रारंभ से, प्रारंभ के समय विद्यमान सेशन खंड, जिले और उपखंड इस धारा के अधीन बनाए गए समझे जाएंगे। मतलब इसमें ये बोला है कि प्रारंभ से, जब से ये संहिता प्रारंभ हुई है तो हर एक जो राज्य है उसमें जो सेशन खंड है, जिले हैं, उपखंड हैं, वो क्या माने जाएंगे कि इसी के अंदर वो बनाए गए थे, ठीक ना, बनाए गए वो समझे जाएंगे। ऐसे देखो बने होंगे पहले, लेकिन इसके अंदर बने हुए वो समझे जाएंगे। अब हम लोग धारा आठ की ओर चलते हैं जो कि महानगर क्षेत्र की बात करता है। तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा, मतलब नोटिफिकेशन देके घोषित करती है कि फलाना एरिया एक महानगर क्षेत्र होगा, लेकिन उस फलाने एरिया की जो पॉपुलेशन है वो कितनी होनी चाहिए, न्यूनतम दस लाख की होनी चाहिए, ठीक ना। तो अब इसको एक रीडिंग ले लेते हैं, एक ब्रीफ रीडिंग। तो उपधारा एक बोलता है राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा घोषित कर सकती है कि उस तारीख से जो अधिसूचना में विनिर्दिष्ट की जाए, राज्य का कोई क्षेत्र जिसमें ऐसा नगर या नगरी समाविष्ट है जिसकी जनसंख्या दस लाख से अधिक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, उस नगर या नगरी की जो जनसंख्या है वो दस लाख से ऊपर होनी चाहिए। इस संहिता के प्रयोजन के लिए महानगर क्षेत्र होगा, ठीक ना, इस संहिता के प्रयोजन के लिए मतलब इसको उपयोग में लाने के लिए, ठीक है। अब देखो अब इस संहिता के प्रारंभ से ही कुछ नगर हैं जो पहले से ही माने ऐसे समझे जाएंगे कि इसी के अंदर वो महानगर क्षेत्र घोषित किए गए थे। वो कौन कौन से क्षेत्र हैं? वो है प्रेसिडेंसी टाउन्स, ठीक ना, मतलब प्रेसिडेंसी नगरें। और वो कौन कौन से प्रेसिडेंसी नगरें हैं? वो है मुंबई, कोलकाता और मद्रास की प्रेसिडेंसी नगरें और अहमदाबाद नगर। ऐसे समझेंगे उपधारा एक के अधीन महानगर क्षेत्र घोषित किए समझे जाएंगे, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसका उपधारा तीन। तो उपधारा तीन में क्या लिखा है कि राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा महानगर क्षेत्र की सीमाओं को बढ़ा सकती है और कम कर सकती है या परिवर्तित कर सकती है, किंतु ऐसी कमी या परिवर्तन इस प्रकार नहीं किया जाएगा कि उस क्षेत्र की जनसंख्या दस लाख से कम रह जाए। इसमें क्या बोलने की कोशिश कर रहा है? इसमें यह बोलने की कोशिश कर रहा है कि राज्य सरकार नोटिफिकेशन से अधिसूचना द्वारा क्या करेगा वो कि महानगर क्षेत्र की जो सीमाएं हैं उसको बढ़ा भी सकती हैं, मतलब एक्सपेंड कर सकती हैं और कम भी कर सकती हैं। लेकिन उसको एक बात ध्यान में रखने की यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है कि जब भी वो परिवर्तन करती है, ठीक ना, राज्य सरकार जब भी परिवर्तन करती है तो उसको इस प्रकार किया जाएगा कि वहाँ की जनसंख्या दस लाख से कम ना हो, ठीक ना, कोशिश करेगी। अब यहाँ पे चलते हैं उपधारा चार, धारा आठ का उपधारा चार, जहाँ पे देखो अब जब राज्य सरकार किसी एरिया को, ठीक ना, किसी क्षेत्र को अगर बढ़ा घटा रही है, पॉपुलेशन के हिसाब से महानगर क्षेत्र बना रही है, तो हो सकता है कि वहाँ पे पॉपुलेशन जो है कम हो जाए, ठीक, महानगर क्षेत्र ना रह जाए, तो उस समय पे वहाँ पे जो केसेस चलेंगे, जांच चलेगा, ठीक ना, विचारण चलेगा, अपील चलेगा, उन लोग का क्या होगा। तो ये उपधारा चार और उपधारा पाँच में यही बातें बताई गई हैं। और इसमें जो मेन इंपॉर्टेंट बात बताई गई है वो ये बताई गई है कि जो भी वहाँ पे जांच, विचारण या अपील चल रहा है वो उसी प्रकार चलता रहेगा। ऐसा समझा जाएगा कि कभी भी इसको जो महानगर क्षेत्र घोषित हुआ है, महानगर क्षेत्र वो था, तो वैसे ही माना जाएगा कि वो महानगर क्षेत्र ही है, भले वो बाद में महानगर क्षेत्र ना रहे, पॉपुलेशन जनसंख्या कम होने के वजह से। तो अब उपधारा चार का हम लोग एक रीडिंग रखते हैं। यहाँ पे ये बोला है कि जहाँ किसी क्षेत्र के महानगर क्षेत्र घोषित किए जाने या घोषित समझे जाने के पश्चात ऐसे क्षेत्र की जनसंख्या दस लाख से कम हो जाती है, वहाँ ऐसे क्षेत्र ऐसी तारीख को उसमें जो राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा इस निमित्त विनिर्दिष्ट करे महानगर क्षेत्र नहीं रहेगा, ठीक। किंतु महानगर क्षेत्र न रहने पर भी यहाँ से इम्पॉर्टेंट है कि किसी महा किंतु महानगर क्षेत्र न रहने पर भी ऐसी जांच, विचारण या अपील जो ऐसे न रहने के ठीक पहले ऐसे क्षेत्र में किसी न्यायालय या मजिस्ट्रेट के समक्ष लंबित थी, लंबित का मतलब होता है पेंडिंग, जो उस समय पे चल रही हो केसेस लंबित थी, इस संहिता के अधीन इस प्रकार निपटाई जाएंगी मानो वह महानगर क्षेत्र हो। ठीक, मतलब उस समय पे जो भी न्यायालय या मजिस्ट्रेट के समक्ष समक्ष केस चल रही थी, ठीक ना, उसको ऐसे ही निपटाया जाएगा जैसे कि अभी भी वो महानगर क्षेत्र हैं, भले ही वो अब महानगर क्षेत्र नहीं रहे हैं। ठीक, अब उपधारा पाँच बात करता है जो उपधारा तीन में हम लोग ने पढ़ा था, जिसमें राज्य सरकार को शक्ति दी गई है कि वो किसी क्षेत्र को बढ़ा सकती है, घटा सकती है, लेकिन उसको ध्यान में ये रखना जरूरी होता है कि वहाँ की जनसंख्या दस लाख से कम न रह जाए। ठीक ना, वो वाला पॉइंट था, तो उसी का ये है पांचवा उपधारा जो उसको बताती है। जहां राज्य सरकार उपधारा तीन के अधीन किसी महानगर क्षेत्र की सीमाओं को कम करती है या परिवर्तित करती है, वहां ऐसी जांच, विचारण या अपील पर जो ऐसे काम करने या परिवर्तन के ठीक पहले किसी न्यायालय या मजिस्ट्रेट के समक्ष लंबित थी, ऐसे कम करने या परिवर्तन का कोई प्रभाव नहीं होगा और ऐसी प्रत्येक जांच, विचारण या अपील इस संहिता के अधीन उसी प्रकार निपटाई जाएगी मानो ऐसी कमी या परिवर्तित न हुआ हो। ठीक, वही सेम बात जो हमने कहा। इसमें एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे जो जनसंख्या की बात की जा रही है वो कौन सी जनसंख्या होगी, तो जो सेंसस होता है, ऑफिशियल सेंसस होता है, तो वही बस इसमें मान्य होता है। इसकी रीडिंग कर लेते हैं। इस धारा में जनसंख्या पद से नवीनतम पूर्ववर्ती जनगणना, पूर्ववर्ती मतलब जो पहले जनगणना की गई थी कि कितना पॉपुलेशन है, जनगणना में यथा अभिनिश्चित वह जनसंख्या अभिप्रेत है जिसके सुसंगत आंकड़े प्रकाशित हो चुके हैं। ठीक, प्रकाशित हो चुके मतलब उसको बताया जा चुका है कि कितना पॉपुलेशन था। हर एक एक सेंसस होता है, उसी के अकॉर्डिंग माना जाएगा। जो अनुमान लगा के बताया जाता है कि इस साल पॉपुलेशन इतना हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये सब नहीं होता। जो ऑफिशियल पब्लिश होता है सेंसस द्वारा, वही पॉपुलेशन मान्य होते हैं। अब हम लोग धारा नौ पढ़ लेते हैं सेशन न्यायालय के बारे में। अब देखो, हम लोग ने ये पढ़ चुका कि राज्य सरकार क्या करे, क्या कर सकती है, वो राज्य को सेशन खंडों में विभाजित करती है। सेशन खंड न्यायालय जिला में होते हैं, जिला से उपखंड होते हैं। ठीक, इस प्रकार ने हम लोग पढ़ा। अब सेशन न्यायालय क्या होता है वो भी देख लेते हैं। अब राज्य सरकार प्रत्येक सेशन खंड के लिए एक सेशन न्यायालय स्थापित करेगी। इसका अर्थात क्या है कि देखो, जैसे राज्य सेशन खंडों में विभाजित था, अब इसमें यह बोला कि राज्य सरकार हर एक जितने भी सेशन खंड विभाजित किया था उसमें एक सेशन न्यायालय स्थापित करेगी।
और जितने भी, अब उपधारा दो में ये भी बोला गया कि जितने भी सेशन न्यायालय वो स्थापित करेगी उसमें एक न्यायाधीश पीठासीन होगा। पीठासीन मतलब क्या होता है, वहाँ का जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो उस कुर्सी पर बैठेंगे, बोले तो जज, उन्हीं को क्या बोला जाता है, पीठासीन, ठीक ना, न्यायाधीश पीठासीन होगा जो उच्च न्यायालय द्वारा नियुक्त किया जाएगा, ठीक। और उसकी नियुक्ति कौन करेगा, जज की नियुक्ति करेंगे आपके उच्च न्यायालय। उच्च न्यायालय बोले तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे हम लोग हाई कोर्ट, ठीक। अब उपधारा तीन बोलता है कि उच्च न्यायालय अपर सेशन न्यायाधीशों और सहायक सेशन न्यायाधीशों को भी सेशन न्यायालय में अधिकारिता का प्रयोग करने के लिए नियुक्त कर सकता है। अब इसमें देखो, उपधारा दो में सेशन उच्च न्यायालय को पावर दिया गया, किसको, एक न्यायाधीश पीठासीन अधिकारी को नियुक्ति करने का, ठीक ना, सेशन न्यायालय में। अब उसके साथ साथ उच्च न्यायालय को यह भी पावर दिया गया है कि अपर सेशन न्यायाधीश, अपर सेशन न्यायाधीश को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एडिशनल सेशन जज, और असिस्टेंट सेशन जज को बोलते हैं सहायक सेशन न्यायाधीश। ये दोनों हो गए, ठीक है। इसकी भी नियुक्ति क्या होता है कि इसकी भी नियुक्ति उच्च न्यायालय करती है, और किस लिए करती है, ताकि सेशन न्यायालय में भी ये अधिकारिता का, अपना अधिकारिता वो अधिकारिता का प्रयोग कर सके, ठीक ना। उसके लिए उच्च न्यायालय की नियुक्ति करता है, ताकि देखो काम बहुत ज़्यादा होते हैं तो उनका थोड़ा-थोड़ा करके बांट दिया जाता है ताकि ईजिली वो स्मूथली चल सके, ठीक है। अब फर्दर उपधारा चार में चलते हैं। उच्च न्यायालय द्वारा एक सेशन खंड के सेशन न्यायाधीश को दूसरे खंड का अपर सेशन न्यायाधीश भी नियुक्त किया जा सकता है, और ऐसी अवस्था में वह मामले को निपटाने के लिए दूसरे खंड के ऐसे स्थान या स्थानों में बैठ सकता है जिसका उच्च न्यायालय निर्देश दे। तो इसका अर्थात क्या निकलता है, इसमें अर्थ है ये निकलता है कि देखो उच्च न्यायालय क्या कर सकती है कि एक जज है, वो कहाँ है, एक न्यायाधीश है जो एक सेशन खंड में है, ठीक, एक सेशन न्यायालय में एक न्याय सेशन न्यायाधीश है। अब उसी सेशन न्यायाधीश को दूसरे सेशन न्यायालय का अपर सेशन न्यायाधीश बना सकता है। बोले तो सेशन जज को एडिशनल सेशन जज दूसरे सेशन न्यायालय का वो बना सकता है, नियुक्त कर सकता है, ठीक ना। और वो उस जगह पे, स्थानों पे बैठेगा जहाँ पे वो इसका अधिकारिता वो निभा सके मामलों को निपटाने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे अब उपधारा पाँच की ओर हम लोग चलते हैं।
जहां किसी सेशन न्यायाधीश का पद रिक्त होता है, रिक्त बोले तो वैकेंट, वहां उच्च न्यायालय किसी ऐसे अर्जेंट आवेदन के जो उस सेशन न्यायालय के समक्ष किया जाता है या लंबित है, अपर या सहायक सेशन न्यायाधीश द्वारा अथवा यदि अपर या सहायक सेशन न्यायाधीश नहीं है तो सेशन खंड के मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वारा निपटाए जाने के लिए व्यवस्था कर सकता है। और ऐसे प्रत्येक न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट को ऐसे आवेदन पर कार्रवाई करने की अधिकारिता होगी। तो इसका अर्थात क्या होता है? इसका अर्थात ये होता है कि अगर मान लो सेशन न्यायाधीश का जो सीट है जहां वो बैठक करते हैं, ठीक ना, सेशन न्यायालय में, वो रिक्त है, रिक्त बोले तो वैकेंट, वो नहीं है उस टाइम पे, वैकेंट है। वहाँ पर उच्च न्यायालय क्या कर सकती है, जो अर्जेंट मामले हैं, ठीक, उनका निपटारा करने के लिए क्या कर सकती है कि अपर या फिर सहायक सेशन न्यायाधीश जो हैं उनको उन मामलों को दे सकती है, उनकी अधिकारिता वो दे सकती है, उच्च न्यायालय दे सकती है। अगर मान लो अपर या सहायक सेशन न्यायाधीश वहाँ पे नहीं है तो उस केस में क्या कर सकती है, वो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट को दे देगी, उसकी अधिकारिता देगी ताकि उन केसेस का वो निपटारा कर सके, ठीक ना। तो यही पॉइंट इसमें बोला जा रहा है। अब उपधारा छः, उपधारा छः में क्या बोला जा रहा है, सेशन न्यायालय सामान्यतः अपनी बैठक ऐसे स्थान या स्थानों पर करेगा जो उच्च न्यायालय अधिसूचना द्वारा विनिर्दिष्ट करे, किंतु यदि किसी विशेष मामले में सेशन न्यायालय की यह राय है कि सेशन खंड में किसी अन्य स्थान में बैठक करने से पक्षकारों साक्षियों को सुविधा होगी तो वह अभियोजन और अभियुक्त की सहमति से उस मामले को निपटाने के लिए या उसमें साक्षी या साक्षियों की परीक्षा करने के लिए उस स्थान पर बैठक कर सकता है। तो इसमें अर्थ क्या बताया जा रहा है कि देखो, जनरली तो जितने भी सेशन न्यायाधीश हैं, सेशन न्यायालय हैं, सॉरी, जो सेशन न्यायालय हैं वो सामान्यतः वहीं बैठेंगे जहां वो नॉर्मली बैठक करते हैं। सामान्यतः अपनी बैठक जहां करते हैं वहीं बैठक करेंगे जहां पे उच्च न्यायालय ने उनको अधिसूचना द्वारा बताया, उच्च न्यायालय ने अधिसूचना द्वारा बताया है कि आप वहीं बैठक करेंगे, वहीं पे सेशन न्यायालय अपना बैठक करती है। लेकिन किसी किसी विशेष मामलों में, ठीक है, किसी किसी विशेष मामलों में सेशन न्यायालय क्या कर सकती है, अभियोजन पक्ष और अभियुक्त पक्ष। अभियोजन पक्ष कौन होता है, प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर्स हो गए, ठीक ना, और अभियुक्त पक्ष बोले तो जो एक्यूज्ड का पार्टी होती है, ठीक ना, एक्यूज्ड वाले।
तो दोनों पक्षों की सहमति से, ठीक, वो ऐसी जगह बैठक कर सकते हैं जहाँ पे दोनों को सुविधा हो, ठीक ना, अच्छे से आने जाने में सुविधा हो और साक्षियों को होल्ड करे, साक्षी और साक्षियों जितने भी हैं विटनेसेस हैं उनको होल्ड कर सके और उनकी परीक्षा ले सके। कौन सी परीक्षा? विटनेसेस वाली। कौन सी? एग्जामिनेशन ऑफ विटनेसेस वाली परीक्षा की यहाँ पे बात हो रही है। तो उस तरीके की वो परीक्षा ले सके, उसके लिए वो बैठक कर सकता है उस स्थान पर जहाँ पे उन दोनों को आराम मिले। दोनों पार्टी के कंसेंट से ये किया जाता है ताकि दोनों पार्टी के लिए वो लाभान्वित हो, ठीक ना। तो इसलिए ये किया जाता है। वैसे जनरली देखो सेशन न्यायालय वहीं बैठक करेगी जहाँ पे उच्च न्यायालय ने उनको बैठने का निर्देश दिया है, परंतु विशेष मामलों में क्या करती है कि सेशन न्यायालय अभियोजन पक्ष और अभियुक्त पक्ष जो है दोनों पक्षों की सहमति से ऐसे जगह पे भी बैठक कर सकती है जहाँ दोनों के लिए सही हो और वहाँ पे जितने साक्षी हैं, साक्षियों हैं, मतलब एक विटनेस या फिर एक से अधिक विटनेस हैं तो साक्षियों बोलेंगे, तो उनको परीक्षा वहाँ पर जाके वो कर सकते हैं, इसलिए उसकी बैठक की जाती है, ठीक ना, सुविधा के लिए। मेनली ये साक्षियों की सुविधा के लिए की जाती है ताकि होल्ड कर सके, ठीक है। तो ये होता है आपका धारा नौ तक। आगे के वीडियो में हम आगे कवर करेंगे ताकि हर एक वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए, इसलिए हम लोग इतना ही थोड़ा सा पार्ट वाइज पार्ट ही इसको कवर करेंगे ताकि आपके लिए भी आसानी हो, ठीक है। चलिए धन्यवाद, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।